Welcome to jyotish gyan mala channel. Friends, profession से संबंधित स्पेशल सीरीज़ में हम एक एक करके सभी प्रोफेशंस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। इसके पहले के वीडियोस में हमने डॉक्टर्स और आर्टिस्ट के हाथों में पाए जाने वाले चिन्हों के बारे में डिस्कस किया था। आज हम बात करेंगे कि वे कौन-कौन से चिन्ह हैं जो कि व्यक्ति के गवर्नमेंट अफसर, IAS, IPS वगैरह बनने की पॉसिबिलिटीज़ को दर्शाते हैं। तो इसके लिए हम ऐसी हथेली में लिटिल फिंगर की लंबाई देखते हैं। लिटिल फिंगर की लंबाई जो होती है अपेक्षाकृत अधिक होती है, इसे हम बुध की उंगली भी कहते हैं। तो इस उंगली की लंबाई अपेक्षाकृत अधिक होती है और ये रिंग फिंगर के तीसरे पर्व तक पहुंच जाती है। ये उंगली जो है वो तीसरे पर्व तक रिंग फिंगर के पहुंच जाती है। फ्रेंड्स, इसके बाद हम पर्वतों को देखते हैं। तो पर्वतों में हम स्पेशली गुरु पर्वत, शनि पर्वत और सूर्य के पर्वत को हम स्पेशली इनका स्टडी करते हैं। इन पर्वतों का सहज रूप से उभरा होना आवश्यक होता है। यदि इन पर्वतों पर कोई शुभ चिन्ह है, जैसे कि यदि कोई ट्रायंगल का चिन्ह इस स्थान पर हो या फिर स्क्वायर के चिन्ह स्थानों पर पाए जाते हों, तो ये government job के लिए काफ़ी शुभ संकेत होते हैं। फ्रेंड्स, इन स्थानों पर कोई भी अशुभ चिन्ह नहीं पाए जाना चाहिए, जैसे कि यदि यहाँ पर कोई आड़ी रेखाएं वगैरह हों या फिर कोई कट्स वगैरह हों, तो ये चिन्ह government job के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा government job के लिए हमें सूर्य पर्वत को विशेष रूप से स्टडी करना चाहिए, क्योंकि सूर्य ग्रह जो है वो सरकार को और प्रशासनिक कार्यों, इसके अलावा फेम वगैरह को रिप्रेजेंट करता है। तो सूर्य स्थान पर सन लाइन का होना आवश्यक होता है और ये जो सन लाइन है वो विदाउट एनी कट्स होना चाहिए। इस पर कोई भी क्रॉस वगैरह का चिन्ह या फिर कोई आड़ी रेखा वगैरह इस पर सन लाइन पर नहीं होना चाहिए। फ्रेंड्स, इसके बाद हम रेखाओं में भाग्य रेखा को देखते हैं, यानी कि लक लाइन को देखते हैं। तो ये जो आपको मिडिल फिंगर की तरफ जाती हुई सीधी रेखा दिखाई पड़ रही है, ये भाग्य रेखा यानी कि लक लाइन कहलाती है। तो इसकी स्टडी भी हमें करना चाहिए। तो ये जो भाग्य रेखा है, यदि इससे कोई ब्रांच निकलकर सन क्षेत्र में यहाँ पर पहुँच जाए या फिर कोई ब्रांच निकलकर गुरु क्षेत्र पर पहुँच जाती हो, ये वाले इंडेक्स फिंगर के नीचे वाले स्थान पर पहुँच जाती हो, तो ये government job के लिए काफ़ी अच्छा संकेत माना जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये भी देखना चाहिए हमें कि भाग्य रेखा यानी लक लाइन पर कहीं भी कोई कट्स वगैरह या क्रॉस के चिन्ह नहीं होना चाहिए, मतलब ये जो भाग्य रेखा है वो निर्दोष होना चाहिए। इसके अलावा यदि लाइफ लाइन से, ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है यहाँ पर, ये लाइफ लाइन कहलाती है, तो इस लाइफ लाइन से भी यदि कोई ब्रांच सूर्य क्षेत्र पर पहुंच जाए इस तरीके से यहाँ से कोई ब्रांच निकल कर यदि सूर्य क्षेत्र पर पहुँच जाती है तो ऐसे लोग भी प्रशासनिक सेवाओं में काफ़ी उच्च पद प्राप्त करते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, यदि मंगल पर्वत पर ये वाला जो स्थान आपको दिखाई पड़ रहा है, ये पूरा मंगल क्षेत्र कहलाता है, तो यहाँ से यदि कोई ब्रांच, यहाँ से यदि कोई ब्रांच निकलकर सूर्य क्षेत्र पर पहुँचती हो तो ऐसे लोग IPS अफसर या पुलिस की नौकरियों में रहने की उनकी संभावनाएं होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो थी कुछ पॉसिबिलिटीज़ जो हथेली में government job के बारे में संकेत करती हैं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को ज्योतिष, हस्तरेखा और वास्तु से संबंधित जानकारियों के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.